Good morning student. Class third, chapter five, वचन। किसी भी वस्तु या व्यक्ति के संख्या में एक या एक से अधिक होने से वह वचन कहलाता है। जैसे घोड़ा, गुब्बारा तथा लड़की संख्या में एक होने का बोध करा रहे हैं और वहीं घोड़े, गुब्बारे और लड़कियाँ संख्या में एक से अधिक होने का बोध करा रहे हैं। अब सबसे पहले आता है वचन की परिभाषा। जिस शब्द से किसी व्यक्ति या वस्तु के एक अथवा एक से अधिक होने का पता चलता है उसे वचन कहते हैं। वचन के भेद। वचन के कितने भेद होते हैं? वचन के दो भेद होते हैं, एक वचन और बहुवचन। अब सबसे पहले एक वचन की परिभाषा। जिस संख्या शब्द से किसी प्राणी या वस्तु के एक होने का बोध होता है उसे एक वचन कहते हैं। जैसे पौधा, तोता, घोड़ा, माला, आंख आदि। बहुवचन। जिस संज्ञा शब्द से किसी प्राणी या वस्तु के एक से अधिक होने का पता चलता है उसे बहुवचन कहते हैं। जैसे पौधे, तोते, घोड़े, मालाएं, आंखें आदि। इसी तरीके से नीचे कुछ एक वचन और बहुवचन दिए गए हैं, उनको आपको ध्यान से पढ़ना है। अब आपका नेक्स्ट आता है एक वचन और बहुवचन एक समान ही होते हैं, इसमें कोई बदलाव नहीं होता। इसी तरह कुछ संज्ञा शब्द एक वचन और बहुवचन में एक समान ही होते हैं, लेकिन उनके वचन बदलने की क्रिया का रूप बदल जाता है। वहां एक वचन में है तथा बहुवचन में है का प्रयोग किया जाता है। जैसे यह हाथी है, ये हाथी हैं, यानी हाथी में कोई बदलाव नहीं आया, सिर्फ यह और ये में बदलाव आया है। तो इसके कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं, उनको आप ध्यान से सुनिए। जिस शब्द से किसी व्यक्ति या वस्तु के एक या एक से अधिक होने का पता चलता है उसे वचन कहते हैं। वचन के कितने भेद होते हैं? वचन के दो भेद होते हैं, एक वचन और बहुवचन। जिस संज्ञा शब्द से किसी प्राणी या वस्तु के एक होने का पता चलता है उसे एक वचन कहते हैं। Okay, thank you student.